अस्सलाम वालेकुम welcome to your channel home style food. आज हम बनाएँगे cheese balls. आप सोच रहे होंगे ये दूसरा हाथ छोटा सा किसका है बोल के, ये मेरे बेटे हैं जो मुझे आज हेल्प कर रहे हैं किचन में। चलिए बनाने का तरीक़ा और ingredients देख लेते हैं। cheese ball बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के आलू उबले हुए हैं ये। इसको कद्दूकस कर लेंगे, इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। और एक चीज़ क्यूब ले रही हूँ मैं, इसको भी कद्दूकस करके डाल देंगे इसमें। देखिए अभी मैं इसमें डाल रही हूँ Italian seasoning, आधा खाने के चम्मच के जितना, इस तरह से। इसमें डाल रही हूँ chilly flakes. Chilly flakes आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें डाल रही हूँ एक एरेगन oregano, इस तरह से एक पैकेट पड़ी हुई थी, इसको मैं डाल दे रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ Mozerralla cheese, इसको हाथों से इस तरह से तोड़ के डाल लेंगे। वेजी वेजिटेबल आप कुछ भी डालना चाहते हैं, जैसे कि कैप्सिकम, कैरेट डालना चाहते हैं तो डालें। मेरे पास अवेलेबल नहीं था, इसके लिए मैंने स्किप किया है। अगर आपके पास है तो डालें। देखिए इसको इस तरह से मिक्स करके रख लेंगे इसको। इसमें डाल रही हूँ अभी मैं bread crumbs two tablespoon के जितना, इसको भी मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करके रख लेंगे। मैदे की कोटिंग तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैं ले रही हूँ वन थर्ड cup के जितना मैदा और वन थर्ड cup के जितना corn starch ले लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। जो आलू का मिक्सचर हमने तैयार किया था उसमें हमने नमक नहीं डाला है, इसमें मैं नमक डाल रही हूँ। और garlic को इस तरह से कद्दूकस करके डाल देंगे। Garlic मिस मत कीजिएगा, स्किप ना कीजिएगा, garlic का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। अगर आपके पास garlic पाउडर है तो आप garlic पाउडर आलू का मिक्सचर हमने तैयार किया था उसमें डाल दें। देखिए इसका इस तरह से मैं एक बैटर तैयार कर रही हूँ। क्या क्या डाला है ज़ैद आपने?
One cup corn starch, one cup maida, लहसुन और
नमक डाल के पानी डाल
नमक डाल के पानी डाल के मिक्स कर लिया है।
देखिए इस तरह से कोटिंग होनी चाहिए। उंगली देखिए कवर हो रही है इस तरह से। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा वाटरी भी नहीं चाहिए। इस तरह की कंसिस्टेंसी में बना लें। अभी हाफ cup के जितना मैं ले रही हूँ breadcrumbs. देखिए breadcrumbs ले लिया है। आलू का मिक्सचर ले लेंगे, इसको इस तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे।
और इसके छोटे छोटे बॉल बना के तैयार करके रख लेंगे। आपको जो भी साइज़ पसंद हो उस साइज़ का बना लें। पानी से हाथ गीले करते जाएं और बॉल तैयार कर लें। इस तरह से आपको इजी हो जाएगा, नहीं तो आलू हाथ में चिपकते रहेगा। आलू के बॉल्स को इस तरह से बना के तैयार करके रख लेंगे। अभी मैं ले ले रही हूँ breadcrumbs. Breadcrumbs में आलू के बॉल्स इस तरह से डाल के अच्छे से चारों तरफ से breadcrumbs लगा लेंगे और इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि कोटिंग अच्छे से चिपक जाए। देखिए जैद को भी मज़ा आ रहा है करने में, जैद भी मज़े से कर रहे हैं। मज़ा आ रहा है जैद?
हाँ, बहुत मज़ा आ रहा है
आपको खाना खाने में मज़ा आता है या फिर पकाने में मज़ा आता है?
पकाने में।
अभी हम ले लेंगे मैदे का बैटर। मैदे के बैटर में इस तरह से एक कोटिंग मैदे की चढ़ा लेंगे और इस सीधा breadcrumbs में रख लेंगे बॉल्स को। इस तरह से तीन चार बॉल्स मैदे में डिप कर लेंगे और breadcrumbs में रख लेंगे। उसके बाद अच्छे से फिर एक बार breadcrumbs की कोटिंग चढ़ा लेंगे। अच्छे से हाथों की मदद से ही प्रेस कर लेंगे और साइड में उठा के रख लेंगे प्लेट में। इस तरह से बना के तैयार करके रख लेंगे। और और एक बार भी आप इस तरह से मैदे के बैटर में डिप करके फिर ब्रेड क्रम में डिप कर लेना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। मैं ये सिर्फ एक ही बार कर रही हूँ। इसी से ही अच्छे क्रिस्पी बॉल बन जाएंगे। देखिए इस तरह से मैदे के बैटर में डिप कर लेंगे और उसके बाद एक लेयर फिर से ब्रेड क्रम की चढ़ा लेंगे। इस तरह से बना के तैयार करके रख लिया है मैंने। इसको 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी मैं। ऑयल मैंने गरम कर लिया है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं है ऑयल, मीडियम ही गरम है। इसमें मैं डाल रही हूँ cheese balls. इस तरह से एक टाइम में पाँच से छः बॉल्स डाल के फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छे से बना है। इस तरह से एक पाँच से छः मिनट तक इसको फ्राई करेंगे दोनों तरफ से। देखिए चीज़ हल्का हल्का बाहर आ रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। अगर थोड़ा थोड़ा चीज़ बाहर निकल रहा है तो कोई घबराने की बात नहीं है। बहुत ज़्यादा चीज़ अगर बाहर आ रहा है तो आप फिर से एक बार मैदे की एक कोटिंग चढ़ा लें, फिर और एक बार breadcrumbs लगा लें। इस तरह से बना के तैयार कर लेंगे। देखिए बन के तैयार है हमारा बहुत इजी बहुत सिंपल cheese balls. आप देखिए एक तोड़ के बताऊंगी कितने अच्छे से चीज़ मेल्ट हुआ है, बिल्कुल बाज़ार जैसा मैकडोनल्ड स्टाइल। आप भी बनाइए, आपके अपनों को खिलाइए, अपनी दुआओं में याद रखिए। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching.
It was very tasty. If you like our work, like, subscribe and share. Thanks for watching.